हर साल बाढ़ की तबाही से बिहार को बचाने के लिए बिहार सरकार ने एक सिस्टम ईजाद कर लिया है। बिहार में बीम्स से बाढ़ का बेहतर प्रबंधन किया जाएगा। इस नए सिस्टम से नदियों की निगरानी होगी और अधिकारी को ट्रेनिंग देना भी शुरू कर दिया गया है। जल संसाधन विभाग ने राज्य में तटबंधों और नदियों से संबंधित आंकड़ों के बेहतर प्रबंधन के लिए एक नया सिस्टम विकसित किया है। इसे Bihar embankment asset management system यानी बीम्स का नाम दिया गया है। इस नए सिस्टम के संबंध में अधिकारियों एवं अभियंताओं को प्रशिक्षण देने के लिए शुक्रवार को विभाग में कार्यशाला का भी आयोजन किया गया था। कार्यशाला को संबोधित करते हुए मंत्री संजय कुमार झा ने कहा कि जल संसाधन विभाग मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश पर बाढ़ प्रबंधन के कार्य को अधिक प्रभावी बनाने के लिए निरंतर नई तकनीक को अपना रहा है। इसी क्रम में Bihar embankment asset management system को तैयार किया गया है। इसको पटना के बाढ़ प्रबंधन सुधार सहायता केंद्र ने तैयार किया है। इसमें नदियों के गुणों और तटबंधों की स्थिति में संबंधित आंकड़ों, विभाग की परिसंपत्तियों की जानकारी, नदियों के बदलते व्यवहार से जुड़े तथ्य, बाढ़ से सुरक्षा की योजनाओं की निगरानी, विभिन्न स्टोर में उपलब्ध मटेरियल और योजनाओं के टेंडर से संबंधित जानकारी इत्यादि एक साथ उपलब्ध कराई जाएगी। तकनीक आधारित इस नए सिस्टम से विभाग के अधिकारी किसी भी समय कहीं से भी नदियों और तटबंधों से संबंधित रियल टाइम डेटा प्राप्त करने में सक्षम होंगे। सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने उम्मीद जताई कि इस नए सिस्टम का उपयोग वर्ष 2022 की संभावित बाढ़ के प्रबंधन में मददगार साबित होगा। कार्यशाला में अभियंता प्रमुख मुख्यालय रविंद्र कुमार शंकर, संयुक्त निदेशक शरद कुमार, अभियंता प्रमुख बाढ़ शैलेंद्र, अभियंता प्रमुख सिंचाई ईश्वर चंद्र ठाकुर एवं अन्य वरीय अधिकारी मौजूद रहे। बाढ़ से तटबंधों की दीर्घकालिक सुरक्षा और कटाव को रोकने के लिए जल संसाधन विभाग इस साल प्रयोग के तौर पर हर बाढ़ प्रक्षेत्र में कम से कम एक योजना में नई तकनीक को अपनाएगा। इससे होने वाले लाभ का आकलन करने के बाद इसे अन्य योजनाओं में लागू करने पर विचार किया जाएगा। जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने बताया कि बिहार में बाढ़ के प्रभाव को कम करने के लिए नई एवं अत्याधुनिक तकनीक अपनाने के मुख्यमंत्री के निर्देश पर जल संसाधन विभाग ने अगस्त 2021 में अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार का आयोजन किया था। इसमें देश दुनिया के विशेषज्ञों से प्राप्त सुझावों के आधार पर विभाग ने नई एवं अत्याधुनिक तकनीक को अलग अलग योजनाओं में प्रयोग के तौर पर लागू करने की योजना बनाई है। इसके लिए बिहार के सभी छह बाढ़ प्रक्षेत्र में एक एक योजना का चयन किया गया है। उन्होंने बताया कि कटिहार बाढ़ प्रक्षेत्र के भागलपुर ज़िले में गंगा के बाएँ किनारे इस्माइलपुर बिंदटोली तटबंध पर, समस्तीपुर बाढ़ प्रक्षेत्र के दरभंगा ज़िले में खिरोई नदी के बाएँ तटबंध पर, मुजफ्फरपुर बाढ़ प्रक्षेत्र के वैशाली ज़िले में बेल्हा बसंत तटबंध पर, गोपालगंज बाढ़ प्रक्षेत्र के गोपालगंज ज़िले में पतहरा छड़की में, पटना बाढ़ प्रक्षेत्र के बक्सर ज़िले में धर्मस्थपुर में और वीरपुर बाढ़ प्रक्षेत्र के सुपौल ज़िले में चौड़हर निर्मली में चल रही बाढ़ एवं कटाव से सुरक्षा की योजनाओं में प्रयोग के तौर पर नई तकनीक का उपयोग किया जाएगा।
जिस नई तकनीक को पहली बार उपयोग में लाने पर विचार चल रहा है, उसमें जियो मैट्रेस बिछाने का कार्य, जियो टेक्सटाइल फ़िल्टर और जियो टेक्सटाइल ट्यूब का उपयोग, जियो सिंथेटिक मैट्रेस से स्लोप प्रोटेक्शन कार्य और लॉन्च अप्रोन का निर्माण इत्यादि शामिल है। घनी आबादी के सामने तटबंध को सुदृढ़ बनाने के लिए वर्ष 2020 में पहली बार कमला नदी के तटबंध पर स्टील सीट पाइलिंग तकनीक का उपयोग किया गया था। इसका अच्छा परिणाम देखने को मिला। इसके फ़ायदे को देखते हुए अब गोपालगंज बाढ़ प्रक्षेत्र में गंडक नदी के तटबंध पर संवेदनशील स्थलों पर आयरन सीट फाइलिंग का कार्य कराया जा रहा है।